नमस्ते व्रेंश जिसका बड़ा सा घर हो जिसके पास बहुत सारी पैसे हों उपर से वो वर्किंग रहते है जो भी वोमन वगेरा वरकिंग रहते है उसके पास ना तुर टाइम रहता है तो वो सारे ही जो भी ओर्गनाइजर जो भी घर की रेलिये कोई भी और favorable नहीं रहती यूँकि बनाने का उसके पास टाइम नहीं होता हूँ और उसके पास बहुत सारी जगह रहती है तो उसको जगह की भी प्रोब्लम नहीं रहती यानि की स्पेस सेविंग आइडिया को भी उसको अपनाना नहीं पड़ता तो मेरा जो भी इस चैनल का जो बेज है पूरा ही जो करूँ जो आपकी डेली लाइफ को एकदम ही इजी बना दे और बहुत सारे पैसे भी बचाए उपर से जो जिसके पास भी टाइम हो अपना टाइम अच्छे से प्रोड़क्टिव टाइम में कनवर्ट कर सके तो इसमें से कोई भी आईडिया आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल में नई हो तो चैनल में सबस्क्राइब से इ tiếpे सकते हुग इस थे मेडिसे तो पर अप कर रहे हैं तो आह पर आपको जो बी मेडिसें यूज में आ चुकी है उसको कट करके तो कर लेना है तो अप देख सकते कितना material निकला है जिसे कि हमारी medicine पूरी ही थोड़ी mess वाली लगती है वरी-वरी से रखती है क्योंकि बहुत सारी medicine तो वैसी होती है जो खाली रहती है तो उसको cut करके फिर इस तरह का जो भी मेरे पास सेरामेक का बाउल था उसमें मैंने भर दिया है हुए container हो गए या कोई भी आप बाहर से भी container या organizer लेते हो तो उसमें आप यूज़ कर सकते हो या आप जो food मंगाते हैं online तो उसमें भी जो take away इस तरह के container आते है वो आप इसमें यूज़ कर सकते है उसी तरह इस तरह के जो भी चटनी वगेरा या फिर आप को न्यूचला वगेरा या फिर कोई भी सिर्फ वगेरा लेते हैं बहुत सारी चीज़ों में इस तरह के glass के जास मिलते हैं तो वो item खतम होने के बाद इस glass के जार का आप रियूज़ कर सकते हैं बहुत सारी चीज़ों को भरने के लिए और चीज़े इसमें visible भी रहती है और secure भी रहती है उसी तरह घर में इस तरह की जगर रहती है बहुत हैट वाली रहती है जहां पर cleaning कर भी बहुत ही मुश्किल हो जाती है तो यहां पर देख सकते हो मैंने नीचे cleaning कर ली है उपर करने के लिए मुझे क्या करना पड़ता है बच्चों का टीशेट हो तो बहुती बड़िया बात है इस तरह से उपर से आपको वाइपर के उपर से इसको पहना देना है फिर आपको पीछे की उट लेके फिर septic pin से सिक्योर कर लेना है यहां पर मेरे पास बड़ा टीशट है इसलिए छोटा हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बस उपर नीचे जहां भी आपको क्लीनिंग करनी है मिन्टों में हो जाती है आप इसको कपड़े को गिला करके भी क्लीनिंग कर सकते हो तो यह आइडिया कैसा लगा सारी ही पड़ा था इंडिया में पता ने कितने का पड़ा यहां पर इंडिया के रुपीज में हंड्रेड रुपीज का यह है अभी यहां पर मल्टी परपस हैंगर है बहुती काम आता है चाहें इसको किचन में लगा लो बातरूम में लगा लो या कोई भी टेबल के साइड डॉर में आप इसको लगा सकते हैं बहुती स्पेस को जो है ये यूटिलाइस करता है बहुत सारी चीजे हैंग हो जाती है जो भी हमारे कब बोड में वर्टिकल स्पेस हो या कोई भी केबिनेट्स में वर्टिकल स्पेस हो उसको आप अच्छे से यूटिलाइस करने के लिए इस तर हैं करके बहुत सारी चीज़ें आप रख सकते हो तो अभी तक आप वीडियो देख रहे हो तो प्लीज चेनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक कर देना क्योंकि अभी क्या रहता है कि वीडियो मेरे थोड़े कम आ रहे थे तो थोड़ा व्यू में प्रोप्रम आ क्योंकि जब हम काम करना बंद कर देते हैं तो यूटुब वाले भी हमारी चैनल को रेकमेंडेस नहीं करते उसी तरह इस तरह के जो भी आटे की बेग हो या इस तरह की शोपिंग बेग हो इसका आप यूज अच्छे सी कर सकते हो मैंने पूरे ही इस तरह की बेग में थोड़ सकते हैं उसके लिए हो या फिर कोई भी गार्डनिंग करना हो तो मिट्टी को यूँ ही ट्रांसफर करना हो तो नीचे इसको रख सकते हैं या फिर कोई भी जो हम एची टेबल्स वगेरा कट करते हैं उसके नीचे भी आप इसको रख सकते हो मैं कोई भी डियाइवय हो गया उसमें spray paint करती हूँ तो भी उसके नीचे as a mat के तोर पे इसको बीचा देती हूँ तो यहाँ पर मैंने ट्रोर को अभी clean करना था और मुझे अच्छे सा organize करना था तो उसके नीचे lining नहीं थी तो मैंने इसका as a liner use कर दिया है और यहाँ पर मैं इसका कहना चाहूंगे कि एक का टाइम भी आपका ज्यादा लेता है तो कभी-कभी क्या रहता है कि आप जब कुकिंग करना कर रहे हो तब पीच बीच में टाइम लगता है कि कोई प्रिशर कूक हो रहा है तो आपके पास टाइम रहता है तो चोटे-चोटे किचन के जो space है उसको आप क्लीन करो दीरे- तो टाइम का आपका दो गुना यूज हो जाएगा यहां पर आप देख सकते हो काउंटर टुप के आगे वाले हिसे में मैंने इस तरह का उडन सेल्फ रखा है तो पीछे आगे की वह जार है पीछे की वह जार है तो दिखाई नहीं देता है कि जार को लेना पड़ता है फिर पीछे दिखाई देता है यहां पर मैंने पहले भी एक और्गनाइजर यहां पर जो है कार्ट बोर्ड में रेपिंग पेपर को लपेट कर बनाया था तो थोड़ी हाइट मिल जाती है पीछे वाली चीजों को तो यहां पर मेरे पास एक थर्मो कोल का थोड़ा सा जो यह इस तो मैंने यहां पर लगा दिया है तो जो पीछे वाली चार्स थी उसको मैंने उसके उपर प्लेस कर दिया है जिसे कि क्या हो कि हमें कोई भी चीज पीछे वाली निकालनी है तो आगे आगे वाली चीज को निकालना नहीं पड़े या फिर वो वीजिबल रहे तो वो सारी च पर्टी हो जाती है मेरे फ्रेंड्स भी मेरे घर से ले जाते हैं तो इस तरह से उपर का जो हैंडल है वो मैंने निकाल दिया है फिर इस तरह की डोरी ली है इस तरह की होने चाहिए जो शू में जो डोरी आती है उसकी हिसाब से तो क्या है कि यहां पर दो होल हम लगाएंगे तो इजी ली इसमें इंशट हो पाए तो यहां पर फिर मैंने गरम करके फिर दो होल लगा दिये हैं दोनों जो डोरी है उसके जो हिस्से है जो स्टार्टिंग पॉइंट वाले उसको इसमें एंटर कर देना है फिर खीच के एक और नोट बना लेनी हैं यहां पर मैं टेमपरर यह चीज आपको बताने के लिए यहां कर रही हूँ तो इसलिए मैंने नोट बना कर फिर इससे ही लख दी है वरना नोट बना के आप जो भी एक्ष्टा पार्ट है उसको कट कर दो तो अच्छा लगता है फिर यहां पर मैंने कमांड हुक ले ले है केबिनेट के साइड प्लेस करेंगे फिर जो डौरी है उसको इसमें फसा देंगे और जो हमारी जो डस्ट बीन हमने क्रियेट की है वो यहां पर हैंग हो जाएगी वेसिकली यहां पर हम हैंगिंग डस्ट बीन बना रहे है जब भी आपको चाहिए तो यूज करो वरना इससे निकाल भी सकते हो यूज एन थ्रो भी कह सकते हो तो जब भी ज्यादा चोपिंग वगेरा रहती है तो काउंटर टोप के नीचे इसको प्लेस कर दो जो भी चीजे निकली है उसको आप इसमें रम कर दो और फिर यह आप देख सकते हो कापचा हो तो इसको रख भी सकते हो या फिर आप इसको जब चाहे यूज कर सकते हो तो परमेनेटली आप करना चाहते हो तो भी कर सकते हो उसी तरह आप देख सकतो यह ड्रियम स्टिक आई हुए है अभी आई थी तो इसका मुझे हम गुजराती लोग इसकी ड्रॉम स्टिक की कड़ी बनाते है तो वो कड़ी बनानी है तो यहां पर cut हो जाती है तो बहुत सारे idea है जिसका substitution हो सकता है बहुत सारी चीजें मैंने already share करी हुई है तो थोड़ी बहुत जो भी drumstick चाहिए थी वो मैंने pressure को करने के लिए रख दी है जो भी थोड़ी बहुत बच्ची है उसको हम अब कैसे श्टोर करते हैं तो प्लास्टिक क इस तरह के lunch box बच्चों के पड़े रहते हैं जो हम year by year exchange करते हैं या फिर discard करते हैं तो उसका use करके हम इसको store करेंगे तो यहां पर आपको cotton का कपड़ा लगाना है या फिर kitchen towel लगा के फिर इसको में सारी चीजों को आपको रखे कोई भी चीज हो गई कोई भी herbs हो गया कोई भ मस्चिर आत के कारणों बिगड़ जाता है तो उपर भी आपको थोड़ा सा फिचन का एक रोल है वह आपको लगा देना है जिससे की वह खराब ना हो उसी तरह यह एक lunch box है जिसमें थोड़ी बहुत मिठाई भरी हुई है तो आप इस तरह से चीजों का reuse कर सकते हैं और उसी फिला है या फिर cleaning करनी हुऊ उसी टाइम कर दो वरना क्या रहता है कि एक साथ सब इखटा हो जाता है तो हमें बहुत ही हम अपने mind को समझाना पड़ता है cleaning करने के लिए और आगे काम करने में भी हमें मजा नहीं आता तो यहां पर थोड़ा बहुत टाइम था तो को करते सम में मैंने बहुत सारा काम कर लिया वो ही आपके साथ शेर किया है उसी तरह जो भी दूध वगेरा हो गया या फिर जो भी यहां पर गेश्ट उपर गिरता है वो भी आपको तुरंत ही clean कर देना चाहिए जिसे की ज्यादा मैस ना फिले वीडियो कैसा लगा कमेंट चरूर कर कर दो कर दो